आज का हमारा टॉपिक है create Google Calendar events from new Jotform submission. तो jotform जो कि हमारे एक फॉर्म बिल्डर एप्लीकेशन है और Google Calendar के बारे में तो हम सब जानते ही हैं। अब हम चाहते हैं कि jotform पे जो हमने फॉर्म क्रिएट किया है, जब भी हमको उस पर कोई रिस्पॉन्स रिसीव होता है तो सेम रिस्पॉन्स से हम Google Calendar में इवेंट क्रिएट करना चाहते हैं, वो भी ऑटोमेटिकली। पर अभी इसमें एक समस्या है। समस्या यह है कि jotform और Google Calendar के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, तो ये प्रोसेस अभी आपको बार बार मैनुअली करना पड़ता है। पर आज मैं आपके लिए एक ऐसा ऑटोमेशन लेके आया हूं Pabbly Connect की मदद से, जिसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी jotform। Jotform में जैसे कोई नया फॉर्म सबमिट होता है तो हमारी एक्शन एप्लीकेशन मतलब Google Calendar में ऑटोमेटिकली एक इवेंट क्रिएट हो जाएगा। तो देखते हैं मेरी स्क्रीन पे ये कैसे मैं पूरा ऑटोमेशन बना रहा हूं।
जैसा कि आप देख सकते हैं ये है मेरे jotform का अकाउंट और यहाँ पे मैंने एक फॉर्म क्रिएट करके रखा है जिसको मैंने नाम दिया है कार सर्विस बुकिंग फॉर्म का। अब हम चाहते हैं कि इस फॉर्म में हमको जब भी कोई रिस्पॉन्स रिसीव होता है तो हम सेम डिटेल्स का यूज़ करके Google Calendar में एक इवेंट क्रिएट करना चाहते हैं ऑटोमेटिकली। तो ये हम कैसे करेंगे? ये हम करेंगे jotform और Google Calendar के बीच में कनेक्शन बिल्ड करके Pabbly Connect की मदद से, कि जैसे ही हमको इस फॉर्म में कोई रिस्पॉन्स रिसीव होता है, कोई कस्टमर ये फॉर्म फिल करता है, तो जो डिटेल्स हैं उसका यूज़ करके Google Calendar में ऑटोमेटिकली एक इवेंट क्रिएट हो जाए। ये फॉर्म देखिए मैंने यहाँ पे न्यू टैब पे ओपन करके रखा है। अभी हम चलते हैं यहाँ पे न्यू टैब पे और यहाँ पे टाइप करते हैं U R L W W W dot P A B B L Y dot com slash connect. अब देख सकते हैं ये है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां मल्टीपल एप्लीकेशंस को कनेक्ट या इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो क्लिक करें साइन इन पे, और साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको जाना है Pabbly Connect पे, क्योंकि आज हमको दो एप्लीकेशंस को कनेक्ट करना है, इसलिए हम यूज करेंगे Pabbly Connect और क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही हमारे सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। तो आप देख सकते हैं यह है Pabbly Connect का डैशबोर्ड। हमको जाना है राइट हैंड साइड पे और आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है क्रिएट वर्कफ्लो का। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करना है। इसके बाद हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जिसमें हमको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मैं इसे नाम देता हूँ create Google Calendar event from new Jotform submission, क्योंकि आज का हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है? आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जब भी jotform में जो हमने फॉर्म बिल्ड करके रखा है, इसमें जो भी रिस्पॉन्स हमको रिसीव होगा उसका डिटेल्स का यूज करके Google Calendar में एक इवेंट क्रिएट हो जाए। इसलिए मैंने इसको नाम दिया है create Google Calendar event from new Jotform submission. Click करेंगे हम क्रिएट पे। इसके अलावा आप इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से। अभी हम क्लिक करेंगे क्रिएट पे और अब हमारे सामने ओपन होगी ये दो इंपॉर्टेंट विंडोज। इनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली ये दो ऐसे प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स हैं जिसमें हमारा पूरा ऑटोमेशन बेस्ड होता है और वर्क करता है। इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है when this happen and action कहता है तो do this, मतलब जब ऐसा हो तो ऐसा कर दो। तो आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन क्या होगी? आज की हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी jotform। Jotform में जैसे ही कोई फॉर्म सबमिशन आता है तो एक्शन मतलब Google Calendar में ऑटोमेटिकली एक इवेंट क्रिएट हो जाए। तो इस पर क्लिक करेंगे और सबसे पहले हम अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन चूज करेंगे जो होगी jotform।
यहाँ से मैंने चूज करी मेरे ट्रिगर एप्लीकेशन jotform, और ट्रिगर इवेंट पर हम सिलेक्ट करेंगे न्यू रिस्पॉन्स। मतलब jotform के फॉर्म में जैसे कोई रिस्पॉन्स रिसीव होता है तो इंस्टेंटली उसका डेटा Pabbly Connect के पास कैप्चर हो जाए और उसका यूज करके ऑटोमेटिकली Google Calendar में एक इवेंट क्रिएट हो जाए। अब यहाँ पे आप देख रहे होंगे हमको Pabbly Connect ने दिया है एक वेबहुक यूआरएल। अब ये वेबहुक यूआरएल क्या होता है? वेबहुक यूआरएल का जो काम होता है वो होता है दो एप्लीकेशंस को लिंक करना। ये एज अ ब्रिज की तरह एक्ट करता है। तो ये वेबहुक यूआरएल हमको करना है यहाँ से कॉपी और जाना है हमारे jotform के अकाउंट पे जहाँ पे हमने अपना फॉर्म बना के रखा था। फॉर्म पे जाते ही हमको जाना राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है मोर पे और जाना है फॉर्म की सेटिंग्स पे। तो देखिए आप फॉर्म की सेटिंग्स में जाएंगे और ये जो वेबहुक यूआरएल है इसका यूज करके हम jotform के अकाउंट को लिंक करेंगे Pabbly Connect से। अब आप देख रहे होंगे हम, हमारे सामने ये सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। हमको जाना है लेफ्ट हैंड साइड पे और क्लिक करना है हमको इंटीग्रेशन पे। इंटीग्रेशन पे जाते हैं हमको यहाँ पे सर्च करना है वेबहुक्स। यहाँ से हम सर्च करेंगे वेबहुक्स, तो ये वेबहुक्स आ गया, इसको हमको करना है ओपन। और Pabbly Connect पे जैसे कि आपको याद होगा Pabbly Connect पे जो हमको यूआरएल दिया था वो हमको यहाँ से करना है कॉपी और जाना है jotform के अकाउंट पे और उसको कर देना है यहाँ पे पेस्ट। तो ये था हमारा वेबहुक का ऑप्शन, इसको यहाँ पे कर देना है हमको पेस्ट। इसको यहाँ पे पेस्ट करते हैं हमको क्लिक करना है कंप्लीट इंटीग्रेशन पे और आप देखिए हमारा जो jotform का अकाउंट है वो Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे लिखा रहा है integration ready, you have successfully created your integration. Click करना है हमको फिनिश पे। तो हमने jotform के अकाउंट को Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो चलते हैं Pabbly Connect पे। देखिए यहाँ पे वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स का ऑप्शन आ रहा है। अब यहाँ पे लिखा है कि हमको लॉगिन करना है उस एप्लीकेशन पे और टेस्ट सबमिशन हमको करना है। तो जो फॉर्म मैंने क्रिएट करके रखा था, जो मैंने ओपन करके रखा था, अब ये फॉर्म हम भरते हैं कुछ डमी डिटेल्स के साथ। तो सबसे पहले आ रहा है हमारे सामने सिलेक्ट एन अपॉइंटमेंट डेट। तो अपॉइंटमेंट डेट मान लीजिए मैंने चूज करी है सोलह मार्च दो हज़ार तेईस की और टाइम हमने चूज किया है टेन थर्टी ए एम का। इसके बाद आता है हमारा व्हीकल टाइप। तो व्हीकल टाइप हम करते हैं सेडान एंड व्हीकल नंबर। तो ये है मेरा व्हीकल नंबर और मॉडल है होंडा सिटी, ये है मेरा मॉडल नंबर। इसके बाद हमारे सामने फॉर्म में ऑप्शन आ रहा है कि टाइप ऑफ सर्विस की हमको कौन सी सर्विस करवानी है। तो सबसे पहले मैं कर देता हूँ check the engine oil and fuel filter replacement and check tyre condition. इसके बाद आता है कोई स्पेशल इंस्ट्रक्शन। स्पेशल इंस्ट्रक्शन में हम टाइप कर देते हैं please check the battery condition. तो ये हो गया हमारा स्पेशल इंस्ट्रक्शन। इसके बाद आता है हमारा कस्टमर का नाम। तो मान लीजिए कस्टमर का नाम है John Smith and phone number. तो ये मेरा phone number and address Navi Mumbai. तो ये हमने पूरा फॉर्म फिल कर दिया है। इस पर आप क्लिक करता हूँ बुक नाउ पे। तो देखिए हमारा फॉर्म यहाँ पे सक्सेसफुली रिसीव हो चुका है। इसका मतलब जो फॉर्म हमने jotform में क्रिएट करा था उसको हमने सक्सेसफुली सबमिट कर दिया है। अब देखिए जैसे मैंने फॉर्म सबमिट करा है इसका जो रिस्पॉन्स है वो Pabbly Connect के पास ऑटोमेटिकली कैप्चर हो चुका है। देखिए हमको एपीआई रिस्पॉन्स यहाँ पे मिल चुका है। तो ये था हमारी गाड़ी का नाम, vehicle type, phone number, name, last name and गाड़ी का नंबर एंड एड्रेस। तो ये पूरा जो फॉर्म हमने फिल किया था उसकी जो डिटेल्स है वो Pabbly Connect के पास यहाँ पे कैप्चर हो चुकी हैं। ये था हमारा फॉर्म का टाइटल। तो हमारा जो फर्स्ट स्टेप ऑफ इंटीग्रेशन है वो वर्क कर रहा है। हमने सक्सेसफुली जो हमारा jotform का अकाउंट है उसको Pabbly Connect से यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। और यहाँ पे आप एक चीज देख रहे होंगे, जो डेट हमको दिए गया है ये हमको एशिया कोलकाता फॉर्मेट पे दी हुई है। तो ये डेट हमको करनी पड़ेगी चेंज, क्योंकि Google Calendar में जो डेट का फॉर्मेट होता है वो होता है यूटीसी फॉर्मेट में।
और हमको सिर्फ यहाँ पे स्टार्ट डेट दी गई है, हमको एंड डेट के बारे में अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो Google Calendar में इवेंट क्रिएट करने से पहले हमको एंड डेट भी डालनी जरूरी होती है। तो एंड डेट जैसे क्या होगी, हमने स्टार्ट डेट ये दे दी है कि हमको 16 मार्च 2023 को हमारी कार सर्विस पे डालनी है। अब हमको कार वापस भी तो चाहिए, तो वो कौन सी डेट को वापस चाहिए, तो वो डेट भी हम यहाँ पे मेंशन करेंगे। तो हम यहाँ पे यूज करेंगे Pabbly Connect का फीचर। सबसे पहले हम ये डेट का जो फॉर्मेट है इसको चेंज करेंगे। जो डेट हमको दी गई थी, ये जो फॉर्मेट है इसको हम चेंज करेंगे यूटीसी फॉर्मेट पे। तो यहाँ पे यूज करेंगे हम Pabbly का फीचर जो है date time formatter. Action event पर सिलेक्ट करेंगे फॉर्मेट डेट ओनली, क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और डेट हम यहाँ से करेंगे मैप। तो मैपिंग क्या होती है, मैपिंग का मतलब ये होता है जो डेटा हमको प्रीवियस स्टेप में मिल चुका है उसका यूज हम यहाँ पे कर लेते हैं, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। तो jotform जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, यहाँ से मैं चूज करूंगा मेरी स्टार्ट डेट, ये थी मेरी स्टार्ट डेट और इसका हम करेंगे फॉर्मेट चेंज। तो कौन से फॉर्मेट से कौन से फॉर्मेट पे करना है, तो फ्रॉम फॉर्मेट हमारा क्या है, फ्रॉम फॉर्मेट हमारा होने वाला है ये, ये था हमारा एशिया कोलकाता का फॉर्मेट। अब इसको चेंज करना हमको यूटीसी फॉर्मेट पे, तो ये है हमारा यूटीसी फॉर्मेट और क्लिक करूंगा मैं save and send test request पे। तो देखिए हमारी जो डेट एंड टाइम है वो फॉर्मेट हो चुका है यूटीसी फॉर्मेट में। अब हम इसको Google Calendar में फिल कर सकते हैं। अब ये तो हो गई हमारी स्टार्ट डेट एंड सेम हमको करना है एंड डेट के साथ। तो वापस मैं एक्शन स्टेप सिलेक्ट करूंगा, फिर से मैं Pabbly का फीचर डेट टाइम फॉर्मेटर का यूज करूंगा और अब हम चूज करेंगे हमारी एंड डेट और एक्शन इवेंट में सिलेक्ट करेंगे एड सब्सट्रैक्ट टाइम। तो ये हो गया हमारा एक्शन इवेंट। क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और देखिए अब हमारे सामने आ रही है following fields, enter date, expression to format और फ्रॉम फॉर्मेट। तो यहाँ पे मैंने एक्शन इवेंट पे एड सब्सक्राइब टाइम का एक्शन इवेंट क्यों सिलेक्ट करा है, वो मैंने इसलिए सिलेक्ट करा है क्योंकि जो हमको डेट यहाँ पे मिली है तो ये तो थी हमारी स्टार्ट डेट। अब हमको एंड डेट क्या चाहिए, तो हम यहाँ पे यूज कर लेंगे इस डेट का। जैसे कि एंटर डेट जो आ रही है यहाँ पे हम यूज कर लेंगे स्टार्ट डेट। तो ये थी हमारी स्टार्ट डेट क्योंकि मेरे को इस तारीख को सोलह मार्च दो हज़ार तेईस को अपनी कार सर्विसिंग पर डालनी है। इसके बाद हमारे सामने आ रहा है एक्सप्रेशन का, मतलब स्टार्ट डेट के बाद कितने दिन बाद आपको आपकी गाड़ी वापस चाहिए, तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे एक्सप्रेशन ऐड कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखा है provide the amount of time you would like to add और subscribe to the date, example plus eight hours plus one month और टू डेज या माइनस टू डेज। तो हम यहाँ पे करेंगे टाइप प्लस टू डेज कि दो दिन बाद मेरे को, इस डेट के दो दिन बाद मेरे को मेरी कार वापस चाहिए। तो ये हो गई हमारी एंड डेट। जो हमारी स्टार्ट डेट थी उसका फॉर्मेट था ये, जो था हमारा यूटीसी में, तो हम इसको चूज करेंगे यूटीसी में। तो जो टू फॉर्मेट है इसको हम चूज करेंगे यूटीसी। ये फॉर्मेट से हमको चेंज करना है, दोनों फॉर्मेट हम रखेंगे सेम क्योंकि डेट एंड टाइम हम ऑलरेडी फॉर्मेट कर चुके हैं। और क्लिक करूंगा मैं save and send test request पे। तो देखिए यहाँ पे डेट एंड टाइम दोनों हमारे फॉर्मेट हो चुके हैं यूटीसी फॉर्मेट में। ये हमको मिल गई हमारी एंड डेट और ये है हमारी स्टार्ट डेट। अब हम चलते हैं हमारी लास्ट स्टेप की ओर जो कि हमारी होने वाली है एक्शन स्टेप। तो यहाँ पे मैं वापस प्लस बटन पे क्लिक करूंगा। अब हम चूज करेंगे हमारी एक्शन एप्लीकेशन जो कि है Google Calendar. अब ये पूरा जो डेटा हमको Google Calendar में ऐड करना है, एक इवेंट क्रिएट करना है। तो यहाँ से मैं चूज करूंगा मेरी एप्लीकेशन Google Calendar और एक्शन इवेंट पर हम सिलेक्ट करेंगे क्रिएट एन इवेंट। क्लिक करूंगा मैं कनेक्ट पे और Google Calendar के अकाउंट को अब मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो add new connection, sign in with Google और यहाँ से हमको सिलेक्ट करना है हमारा अकाउंट।
तो ये है मेरा अकाउंट, यहाँ से मैं सिलेक्ट करूंगा मेरा अकाउंट और एक्सेस दूंगा Pabbly Connect को Google Calendar से कनेक्ट करने के लिए। हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है, इसका मतलब जो हमारा Google Calendar का अकाउंट है वो भी Pabbly Connect से कनेक्ट हो चुका है। अब यहाँ से हमको चूज करना है हमारा कैलेंडर। तो अब देखिए जो कैलेंडर को मैंने नाम दिया है वो मैंने नाम दिया है डेमो टेस्ट का। तो वापस जाना है Pabbly Connect पे और यहाँ से हमको सिलेक्ट करना है कैलेंडर। तो कैलेंडर है मेरा डेमो टेस्ट। इसके बाद आती है हमारे सामने following fields like title, description, location, start date and end date. तो सबसे पहले हम फिल करेंगे टाइटल। तो जैसे कि मैंने आपको बताया वापस हम यहाँ पे यूज़ करेंगे मैपिंग का। अब मैपिंग मैंने आपको जैसे कि पहले बताया है, मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको ट्रिगर एप्लीकेशन में मिला था उसका यूज़ हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो जो हमारी फर्स्ट स्टेप थी जो इंटीग्रेशन की, जिसमें हमने jotform से जो हमको रिस्पॉन्स रिसीव हुआ था उसका यूज हम यहाँ पे कर लेंगे, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। तो सबसे पहले हम, मैं आपको बताता हूँ मैपिंग कैसे की जाती है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और आप देखिए jotform जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी उसका रिस्पॉन्स आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा। तो यहाँ पे हमको टाइप करना है टाइटल। तो टाइटल पे हम नाम देंगे कस्टमर नेम। तो कस्टमर का नाम था जॉन स्पेस स्मिथ। तो ये हो गया कस्टमर का नाम जो हमारा टाइटल। इसके बाद आता हमारा डिस्क्रिप्शन। तो डिस्क्रिप्शन में जैसे हमको कस्टमर को क्या सर्विस करवानी थी, लाइक व्हीकल टाइप, व्हीकल का नंबर, उनका नेम और जो भी सर्विस में रिक्वायर्ड था वो सारी फील्ड्स हम यहाँ पे फिल करेंगे डिस्क्रिप्शन में। तो सबसे पहले आता है हमारा व्हीकल का नाम। तो वापस जाऊंगा मैं jotform पे और ये था हमारा व्हीकल का नाम, like vehicle type sedan, space देंगे हम और वापस हम यहाँ पे मैप कर देंगे व्हीकल का मॉडल। तो ये हो गया हमारा व्हीकल का नाम, व्हीकल का मॉडल। क्लिक करूंगा मैं एंटर पे। अब यहाँ पे हम टाइप करेंगे लिस्ट ऑफ सर्विसेज, मतलब जो जो सर्विस हमको करवानी थी उसकी जो पूरी लिस्ट है वो हम डालेंगे डिस्क्रिप्शन में, ताकि Google Calendar में पूरी लिस्ट चले जाए। तो ये हो गया मेरा लिस्ट ऑफ सर्विसेज। फिर मैं क्लिक करूंगा एंटर पे और वापस मैप कर देंगे हम यहाँ पे जो फॉलोइंग फील्ड्स थी, लाइक लिस्ट ऑफ सर्विसेज में क्या था, चेक टायर कंडीशन, फिर मैं क्लिक करूंगा एंटर पे। दूसरी थी fuel filter replacement and check the engine oil. इसके बाद जो स्पेशल रिमार्क जो हमने दिया था, जो स्पेशल डिस्क्रिप्शन दिया था वो भी हम यहाँ पे कर देंगे मैप। तो ये था हमारा please check the battery condition. तो ये थे हमारी पूरी डिस्क्रिप्शन, लाइक व्हीकल का नाम, type and list of services जो भी हमको करानी थी। इसके बाद आती है कस्टमर की लोकेशन। तो वापस जाऊंगा मैं jotform पे, तो लोकेशन थी नवी मुंबई। और फिर आती है हमारी start date and end date. तो start date and end date जैसा कि आप जानते हैं अभी हमने डेट टाइम फॉर्मेटर से जो डेट फॉर्मेट करी थी उसका यूज हम यहाँ पे कर लेंगे। तो स्टार्ट डेट थी हमारी 16 मार्च 2023 को जो व्हीकल थी वो सर्विस पे आ रही थी, और एंड डेट थी हमारी जो हमने थर्ड स्टेप में डेट फॉर्मेट करी थी, यानी 18 मार्च 2023 को हमको सर्विस कंप्लीट करके गाड़ी रिटर्न करनी है। फिर आता हमारा टाइम जोन। तो टाइम जोन है हमारा यूटीसी, क्योंकि Google Calendar में जो टाइम जोन होता है वो यूटीसी फॉर्मेट में होता है। इसके बाद आती है हमारी विजिबिलिटी जो कि मैं रखूंगा पब्लिक, और फिर आता हमारा गेस्ट। तो गेस्ट में अगर आपको कुछ एंटर करना है तो आपको ईमेल एड्रेस मेंशन करना रहता है। अब यहाँ पे हमको कोई ईमेल एड्रेस नहीं दिया गया है इसलिए मैं इन दोनों फील्ड को छोड़ूंगा ब्लैंक, और सिंपली हमने सारी फील्ड्स फिल कर दी। अब मैं क्लिक करूंगा save and send test request पे। तो देखिए जैसे ही मैं save and send test request पे क्लिक करूंगा ऑटोमेटिकली जो हमने ये डेट डाली है 16 मार्च 2023 से 18 मार्च 2023 के बीच में एक Google Calendar में इवेंट क्रिएट हो जाएगा कार सर्विस को लेके। तो क्लिक करते हैं save and send test request पे। तो देखिए यहाँ पे हमको एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है, तो स्टेटस में दिखा रहा है कंफर्म, इसका मतलब Google Calendar में ऑटोमेटिकली इवेंट क्रिएट हो चुका होगा। तो चलते हैं हमारे Google Calendar पे और डेट थी हमारी 16। तो देखिए जॉन स्मिथ के नाम से एक यहाँ पे इवेंट क्रिएट हुआ है। ये थी हमारी end date and start date की साढ़े नौ पी एम सोलह मार्च 2023 को, और ये थी हमारी लोकेशन और ये पूरी गाड़ी की details like sedan, Honda City, गाड़ी का नाम, मॉडल एंड जो भी सर्विस हमको करानी थी उसकी सारी डिटेल्स यहाँ पे Google Calendar में ऑटोमेटिकली एक इवेंट क्रिएट हो चुका है इस डेट को। तो जो हमने इंटीग्रेशन बनाया था Pabbly Connect पे वो वर्क कर रहा है। सिंपली फोर स्टेप पे हमने पूरा ऑटोमेशन बनाया था, जिसमें हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन थी Jotform और हमारी एक्शन एप्लीकेशन थी Google Calendar. तो ये फोर स्टेप पे हमने पूरा ऑटोमेशन बनाया है और ये ऑटोमेशन हमने क्रिएट करा, ये इंस्टेंटली वर्क करेगा। इसका मतलब Jotform में जो हमने फॉर्म क्रिएट किया था, ये फॉर्म जो हमने क्रिएट किया था, जैसे ये फॉर्म फिल होगा ऑटोमेटिकली इस फॉर्म की जो डिटेल्स है वो Pabbly Connect के पास फेच हो जाएंगी और फिर Google Calendar में इवेंट क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने दो Pabbly के फीचर और यूज करे थे, जिसका नाम है date time formatter. Asia Kolkata की जो डेट हमको मिली थी उसको हमने पहले यूटीसी फॉर्मेट में चेंज किया, क्योंकि Google Calendar में जो डेट्स रहती हैं वो यूटीसी फॉर्मेट में होती हैं। फिर हमने एंड डेट निकाली डेट टाइम फॉर्मेटर से ऐड और सब्ट्रैक्ट करके। तो सिंपली ये फोर स्टेप पे हमने पूरा ऑटोमेशन बना दिया है। अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं तो इसका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं।
सिर्फ यही नहीं, आप और भी एप्लीकेशन के इंटीग्रेशन Pabbly Connect की मदद से बना सकते हैं। इसके लिए आप हमें ईमेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई क्वेरीज है, आपके कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आपको प्राइसिंग रिलेटेड कोई इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.